2 दिसंबर की रात को दरवाजे पर पहुंची बारात में नाच गाने के बाद हुए विवाद के बाद बारातियों ने दुल्हे को मंडप से उठाकर बारात वापस लेकर लौट गए और इसी मामले को लेकर दुल्हन थाने पहुंची और दूल्हा छोटू से शादी करने के लिए जिद पर अड़ी रही। अंत में दुल्हन की जिद रंग लाई और उसी मंडप में दुल्हन के साथ पूरे रीत रिवाजों के साथ दुल्हन के साथ सात फेरे लिए। दरअसल मामला जनपद बाराबंकी के जहांगीराबाद थाना क्षेत्र के कुटी गांव का है, जहां पर बीते 2 दिसंबर को रात को बड़े ही धूमधाम से अवधराम के दरवाजे पर बारात पहुंची। तिलक समारोह के दौरान नाच गाने में बारातियों और ग्रामीणों के बीच विवाद होने लगा और बारातियों ने दूल्हे को मंडप से उठाकर बारात वापस लेकर चले गए, जिसके बाद दुल्हन मामले को लेकर थाने पहुंची और दूल्हा पक्ष के लोगों पर मोटरसाइकिल न देने की वजह से बारात वापस ले जाने का आरोप लगाया और छोटू से ही शादी करने की जिद पर अड़ गई। दुल्हन की जिद की मांग को लेकर akhabaarwala पर प्रमुखता से खबर चलाने के बाद आखिरकार दूल्हा पक्ष के लोग दुल्हन के घर पहुंचकर उसी मंडप पे शादी रचाई और सात फेरे लिए।
क्या हुआ बेटा, शादी हो गई? बताएं क्या कैसे शादी हुई, इस दिन का क्यों नहीं शादी हुई थी, क्या कारण रहा था?
हाँ, शादी। बस ऐसे ही लड़ाई झंझट हो गई थी, इसीलिए दूसरे लोग से।
जी। अब जो शादी हो गई तो कैसा महसूस कर रही है,
अच्छा है।
कैसे ये लोग माने फिर?
मम्मी पापा फ़ोन किए थे, उसके बाद ये लोग मान गए, फिर आए, फिर शादी वादी किए।
क्या नाम है भैया?
छोटू।
उस दिन शादी जो नहीं हुई आपकी, आप लोग बारात लेकर वापस चले गए, क्या कारण था?
झगड़ा हुआ था।
अब आज की डेट में जो शादी आपकी संपन्न हो गई है, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
अच्छा हुआ, खुशी हुआ और
लड़की को घर लेके जा रहे हैं तो आपको कैसा लग रहा है, कैसा महसूस कर रहे हैं?
हाँ। अच्छा लग रहा है।
अब आपके बीच में किसी प्रकार का कोई विवाद या वाद तो नहीं बाकी रहा?
नहीं।
क्या नाम है भैया?
गुड्डू।
क्या कारण था उस दिन जो बारात आपकी वापस चली गई थी, आज शादी हुई है?
जो भी हुआ था उस दिन घर वालों की उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बाहर के लोग जो भी थे उसकी वजह से मचमच हुआ। प्लस अपन लोग को और प्लस जो बढ़ते लोग थे दो चार, उसमें वो लोग मारे
आप दूल्हे के कौन हैं?
भाई।
तो अब आज शादी करके लड़की को ले जा रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं?
हाँ, अभी हो रही शादी, अभी उसके उसमें क्या करने का, अभी शादी हो गई तो अभी लेके तो जाने हैं। जो खुशी खुशी, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं।
नहीं, खुशी खुशी मन से क्या है?
समय
समय क्या कारण रहा उस दिन जो आप लोग वापस चले?
झगड़ा लड़ाई रही भैया, यही खातिर सब डर के मारे भाग गए, उसी में हम लोग चले गए।
हाँ। अब जो आज की डेट में शादी किया है, कैसा महसूस कर रहे हैं?
दिल से कीन गए, खुशी से कीन गए, हर चीज़ घर ही की।
बहू को घर ले जा रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं?
हाँ, बहू को घर जाना।
संदीप तिवारी, बाराबंकी, akhabaarwala.